स्वास्थ और संधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे टोमेटो जितना सिहत के लिए फायदमन माना जाता है उतना ही स्किन के लिए फायदमन होता है टोमेटो में विटामिन C, विटामिन E के साथ साथ विटामिन K प्रचूर मातरा में पाय जाता है जो स्किन के डलनेस को दूर कर ग्लोइंग बनाने में मदद करता है टोमेटो का इस्तमाल DIY ब्यूटी प्रोडक्ट्स में खूब किया जाता है। टोमेटो में मौजूद acidic properties, कील मुहासे और दाग धबू की समस्यों को जर से खत्म करने में कारगर सावित होता है। लियमित अपने चहरे पर टोमेटो लगाने से चहरे पर प्राकृतिक निखाराने लगता है। इसके साथ ही हल्दी तवचा के लिए किसी राम बाण से कम नहीं है। हल्दी में एंटी बैक्टिरियल और एंटी एजिंग के साथ साथ कई ऐसे गुण मौजूद होते हैं जो तवचा को फाइदा पहुचाते हैं। हल्दी के इस्तमाल से चहरे पर पड़े पुराने से पुराने दाग धबे भी धीरे धीरे गायव होने लगते हैं। हल्दी मुहासो की लालिमा, सूजर और पपड़ी को हटाता है। साथी नए मुहासो को निकलने से भी रोकता है। एंटी एजिंग प्रोपर्टी से भरपूर हल्दी के नियमित इस्तमाल करने से तो अचापर भरती उम्र के लक्षनों को कम करने में मदद मिलती हैं। वैसे तो टोमेटो और हल्दी दोनों को अलग-अलग भी इस्तमाल किया जा सकता है। लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाये जाता है, तो जवर्दस्त फायदा देखनी को मिलता है। तो फिर टोमेटो के साथ हल्दी को चेहरे पर कैसे अपलाई करना है? इसके बारे में जानने के लिए बने रेश वीडियो के साथ. इसके लिए टोमेटो यानि टमाटर का एक स्लाइस ले ले. अब इसके उपर एक छोटा चमच हल्दी पाउडर छिड़क दे. इसके बाद इस अपने चेहरे पर अपलाई करें. इसे अपने चेहरे पर लगाने के लिए अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर ले. इसके बाद टोमेटो की स्लाइस को लेकर अपने चेहरे पर पाच मिनट तक सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे रब करें. ऐसा करने से चहरे पर जमी सारी गंदगी साफ हो जाती है साथी चहरे की ब्लड सर्कुलेशन में भी सुधार होता है जिससे रूखी वो बेजान तुचा में भी वापस से जाना जाती है इसके बाद चहरा पानी से धोले बहतर रिजल्ट पानी के लिए वीक में दो से तीन भारी से जरू ट्राय करें टोमेटो और हल्दी का कॉम्मेनेशन इसकिन के लिए काफी फायद मन माना जाता है नियामित इसके इस्तमाल से डार्क स्पोर्स, एक्ने, पिंपल जैसे स्किन संबंधी समस्याएं धीरे धीरे दूर होने लगती है और तोचा साफ नेखरी वज़वा नज़र आने लगती है तथा हमारी वीडियो पसंद आई तो से लाइक और शेर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नहीं नहीं जानकारियें आप तप पहुचाते रहें धन्यवाद